तो प्यारे बच्चों, कल मैंने आप लोगों को स्केल के बारे में जानकारी दी थी। स्केल का यूज क्यों करते हैं हम लोग, स्केल यानी पैमाने, पैमाने का यूज क्यों करते हैं, इंडस्ट्री में क्या क्या इसका यूज़ है। अब आइए हम आज आपको बताएंगे स्केल के प्रकार, टाइप ऑफ स्केल, यानी पैमाना कितने टाइप का होता है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है स्केल के प्रकार सबसे नीचे में। आइए देखते हैं स्केल कितने टाइप का। देखिए पहला तो होता है एक फुल स्केल, फिर होता है रिडक्शन स्केल और थर्ड नंबर एनालाइज्ड स्केल। यानी फुल स्केल, रिडक्शन स्केल और एनालाइज्ड स्केल, यही तीन तरह का स्केल होता है। आइए फुल स्केल के बारे में जानते हैं हम लोग। फुल स्केल का मतलब होता है इस प्रकार के स्केल में ड्राइंग वस्तु का साइज वो वस्तु, वो वस्तु वास्तविक साइज समान होते हैं, जिसको वन रेशियो वन लिखा जाता है। जैसे, जैसे मैं रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन जो होता है उसका वन होता है। देखिए कैसे, जैसे कि मान लीजिए कि डेढ़ सौ एम एम का कोई पार्ट्स बनाना है आपको, इक्विपमेंट्स बनाना है, या डेढ़ सौ एम एम का इलेक्ट्रीशियन का कोई बहुत बड़ा एम सी बी का बॉक्स बनाना है, या डेढ़ सौ एम एम का फिटर का कोई मशीन का पार्ट्स बनाना है, तो हम उसको जब उसका ड्राइंग तैयार करेंगे तो ड्राइंग को भी 150 एम एम मतलब डेढ़ सौ एम एम लंबा पेज पे खींच के बना देंगे। यानी जितनी लंबी वस्तु है या जितने साइज का वस्तु है उसी साइज का अगर हम ड्राइंग ड्रॉ करते हैं तो उसी को बोलते हैं फुल स्केल। क्लियर? एक बार फिर से रिवाइज कीजिए इसको। फुल स्केल में क्या होता है पहले पढ़िए डेफिनेशन इसका। इस प्रकार के स्केल में ड्राइंग में वस्तु का साइज व वस्तु वास्तविक साइज समान होते हैं, इसे वन रेशियो वन लिखा जाता है। यानी वस्तु का साइज और वास्तविक साइज जो कि ड्राइंग पे बनाया जाता है सीट पे, वो भी बराबर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, रिडक्शन स्केल। रिडक्शन स्केल में क्या होता है, इसमें ड्राइंग वस्तु के आकार से छोटी बनाई जाती है, जैसे वन रेशियो तीन, वन रेशियो पाँच, वन रेशियो दस। इसमें अधिक इनमें रिलेटिव फ्रैक्शन का पहला भाग ही हमेशा होता है। बड़ी मशीनों की ड्राइंग इस स्केल में बनाई जाती है। जैसे कि मान लीजिए कि एक फीट की कोई मशीन या एक हज़ार एम एम लंबी कोई मशीन का पार्ट्स है, हज़ार एम एम का या दस सेंटीमीटर का लंबा कोई मशीन का पार्ट्स है, तो उसको छोटा करके कैसे बनाएंगे हम, उसको छोटा करके बनाने का तरीका यह है कि ये वन रेशियो थ्री का मतलब क्या है, वन मतलब एक का तीसरा भाग में हम बनाएँगे। वन रेशियो फाइव का मतलब एक के पाँचवें भाग, वन रेशियो टेन के मतलब एक के दसवें भाग में बनाएँगे। जैसे कि दस सेंटीमीटर का कोई वस्तु है तो उसको दस सेंटीमीटर का दसवां भाग कितना हो गया, एक सेंटीमीटर। तो एक सेंटीमीटर लंबे लाइन के द्वारा उसको हम ड्रॉ कर देंगे। आगे बढ़ते हैं। देखिए इसमें जो होता है रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन जो इसका होता है वो वन रेशियो फिफ्टी का होता है, मतलब एक रेशियो पचास का। रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन के बारे में आपको पिछले वीडियो में हम समझाए थे और कल एक बार और रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन आपको रिवाइज करवाएँगे हम। देखिए I S दस इकहत्तर तीन के अनुसार निम्न मानक मानक रिडक्शन स्केल होते हैं। I S मतलब इंडियन स्टैंडर्ड। इंडियन स्टैंडर्ड एक ऐसी संस्था है जो कि मानक तय करती है कि मानक मतलब क्वालिटी, गुणवत्ता, मतलब कि ये अच्छे क्वालिटी का स्केल है और ये रेशियो इफिशियंस है। वन रेशियो टू दिया हुआ है, वन रेशियो ट्वेंटी दिया हुआ है, वन रेशियो फाइव थाउजेंड दिया हुआ है, वन रेशियो टेन थाउजेंड दिया हुआ है, ये सब आपको रट जाना है। आगे बढ़ते हैं एनालाइज्ड स्केल। इसमें वस्तु के आकार से बड़ी ड्राइंग बनाई जाती है। इसमें क्या किया जाता है, वस्तु के आकार से बड़ी ड्राइंग बनाई जाती है, जैसे घड़ी के पुर्जों की ड्राइंग, सुई की ड्राइंग आदि, जैसे twenty ratio one, forty ratio one आदि। जैसे कि छोटा कोई वस्तु है, घड़ी का पुर्जा वगैरह है या फिर सुई पिन है या मशीन का बहुत ही छोटा पार्ट, जैसे कि नोजल पंप के भीतर का जो भाग होता है ना, नोजल में जो अंदर का भाग होता है उसका ड्राइंग ड्रॉ करना होगा तो हम एनालाइज्ड स्केल, एनालाइज्ड का मतलब ही होता है बढ़ाना, बड़ा करके इसको दिखाना। I S के अनुसार इस, इसका भी निम्न माप है, इसको ध्यान से आप लोग देख लीजिए और इसको भी पढ़ना है।